राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है फिजूल खर्चे। रुपेश अपनी मम्मी सुरेखा जी को लेकर अभी घर में घुसा ही था कि देखा अंजलि अपना बैग लेकर कहीं जाने की तैयारी कर रही थी। उसे देखते ही वो बोला, तुम कहीं जा रही हो? हाँ, आज सालू के यहाँ किट्टी पार्टी है तो मैं वहीं जा रही हूँ। वहाँ से हम लोग मूवी देखने जाएंगे। बहुत दिन हो गए घर से कहीं गए हुए, लेकिन तुम ऐसे कैसे जा सकती हो? मम्मी की तबीयत भी खराब है। अरे रुपेश, तुम अभी घर पर ही तो हो, तुम मम्मी का ख्याल रख लेना। और हाँ, प्लीज मुझे छः हजार रुपए दे दो। छः हजार? पर किस लिए? अभी चार दिन पहले ही तो तुमने सात हजार रुपए लिए थे ना? रुपेश ने हैरानी से पूछा। अरे यार, थोड़े बहुत पैसे भी खर्च नहीं कर सकती हूँ क्या? हर चीज का हिसाब तुम्हें देना जरूरी है क्या? लेकिन अंजलि, वैसे भी खर्च बहुत ज्यादा हो रहे हैं, सेविंग है नहीं। जो थोड़े बहुत पैसे बचे थे वो मम्मी के इलाज में खर्च हो गए। थोड़ा सोच समझकर तो खर्च करो। कहाँ से लाऊं मैं इतने पैसे? अपनी माँ पर खर्च करने के लिए पैसे होते हैं तुम्हारे पास, सिर्फ पत्नी के लिए नहीं होते। कोई जिंदगी ही नहीं है मेरी, मुफ्त की नौकरानी जो मिल गई है तुम्हें। तुम्हारे घर को भी संभालो, तुम्हारी माँ को भी संभालो और एक रुपए खर्च ना करो। कहती हुई अंजलि अपना बैग वहीं सोफे पर जोर से पटकते हुए अंदर चली गई। इधर रुपेश अपना सिर पकड़कर बैठ गया। उन दोनों की बहस देखकर सुरेखा जी उदास हो गई और चुपचाप अपने कमरे में जाकर बैठ गई। आखिर कर भी तो क्या सकती थी। जब से पति गए हैं तब से घर की स्थिति खराब है, बिजनेस भी पहले से कम चल रहा है। रुपेश सब संभालने की कोशिश तो कर ही रहा था, पर वो अकेला क्या करे अगर अंजलि का साथ ही ना हो तो। जरा जरा सी बात पर रूठ कर बैठ जाती है। उसे अपने खर्च में कमी रास नहीं आ रही थी। ऊपर से सुरेखा जी की बीमारी ने कमर तोड़ कर रख दी थी। बेचारा रुपेश कभी माँ को लेकर हॉस्पिटल भागता तो कभी बिजनेस मीटिंग में। अंजलि कोई जिम्मेदारी हाथ में नहीं लेना चाहती थी। खैर, घर में बिल्कुल शांति पसरी हुई थी। आधे घंटे बाद अचानक दरवाजे की डोर बेल बजी। रुपेश ने ही जाकर दरवाजा खोला। एक पल के लिए हैरान ही रह गया। सामने अंजलि की मम्मी और भैया खड़े थे। उसे समझ तो आ गया था कि अंजलि ने ही उन्हें फोन करके बुलाया है। मम्मी जी ने दरवाजे पर से ही पूछा, क्या बात है दामाद जी? अंजलि फोन पर बहुत रो रही थी, ऐसी क्या बात हो गई? इससे पहले रुपेश कुछ कह पाता, भैया ने कहा, मेरी बहन आपके घर में बिल्कुल भी खुश नहीं है उसे अपनी छोटी छोटी इच्छाओं को मारना पड़ रहा है। कैसा ख्याल रखते हैं आप लोग उसका? रुपेश ने अपने आप को शांत रखते हुए कहा, पहले आप लोग अंदर तो आइए, फिर बात करते हैं। जैसे ही वो लोग अंदर आए, अंजलि अपना बैग लेकर कमरे के बाहर आ गई और आते ही बोली, चलिए मम्मी, यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं है और मुझे कोई बहस नहीं चाहिए, बस मुझे अब इस घर में नहीं रहना है। अंजलि मेरी बात तो सुनो। रुपेश ने अंजलि को समझाने की कोशिश की। आप तो रहने ही दीजिए दामाद जी, अगर आप बात संभाल पाते तो मेरी बेटी का यूं रो रो कर बुरा हाल नहीं होता। अरे समधन जी, आप अचानक यहाँ? हैरान परेशान सी सुरेखा जी भी शोर सुनकर कमरे से निकलकर बाहर आ गई। हाँ, मुझे तो आना ही था, बेटी की माँ जो ठहरी, बेटी दी थी नौकरानी नहीं जो दिन भर आपके घर को संभाले और ऊपर से थोड़े से पैसों के लिए भी आपकी मोहताज हो जाए। हाँ, मैं समझ रही हूँ समधन जी, पर आप मेरी बात तो सुनिए। सुरेखा जी समधन जी को समझाने की कोशिश कर रही थी और वो थी कि समझ ही नहीं रही थी। जब वह आपके घर का काम कर रही है, अपनी सारी जिम्मेदारियां निभा रही है, आपके घर की बहू है, तो अपनी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए वो कहाँ जाएगी? उसकी इच्छाओं का मान तो आपको ही रखना पड़ेगा ना। उनकी बात सुनकर सुरेखा जी बोली, देखिए समधन जी, जब तक सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, हमने कभी भी अंजलि को पैसे देने से इनकार नहीं किया, लेकिन यहाँ कुछ समय से बिजनेस सही नहीं चल रहा है, ऊपर से आए दिन मेरी तबीयत भी खराब रहती है, तो घर की बहू होने के नाते अंजलि को भी तो सोचना चाहिए। आखिर घर गृहस्थी है, वक्त ऊपर नीचे चलता रहता है, कभी कम तो कभी ज्यादा होता ही है। हाँ, लेकिन कम या ज्यादा सिर्फ बहू के लिए ही क्यों होता है? क्या आपकी दवाइयों में कोई कमी हो रही है? आपके खाने पीने में कोई कमी हो रही है? बस कमी तो मेरी बेटी के लिए ही हुई है। उसकी इच्छाएं पूरी कर सको तो लेने आ जाना, नहीं तो लेकर जा रही हूँ मैं अपनी बेटी को। रुपेश ने जब तक देखा कि उसकी सास कुछ समझने को तैयार ही नहीं है, तो उसने सुरेखा जी को शांत रहने का इशारा किया। अंजलि अपनी मम्मी और भैया के साथ वहां से रवाना हो गई। रुपेश ने भी अंजलि को रोकने की कोशिश नहीं की। रुपेश, तुमने उसे रोकने की कोशिश क्यों नहीं की? बेटा, छोटी मोटी बातों को रबड़ की तरह नहीं खींचते। नहीं मम्मी, ये बात तुम्हारी बहू को भी समझनी पड़ेगी कि मैं उसका पति हूँ, एटीएम कार्ड नहीं। पर बेटा, तेरा घर बिगड़ जाएगा। कुछ नहीं होगा माँ, आप फिक्र मत करो। जितनी ऐशो आराम से उसे रहने की आदत हो चुकी है ना, वैसा ऐसो आराम उसके मायके में नहीं मिलने वाला है। रुपेश जानता था कि अंजलि की जितनी इच्छाएं यहाँ ससुराल में पूरी हुई है, उतनी इच्छाएं कभी भी उसके मायके में पूरी नहीं की गई। उसके पिता अक्सर बीमार ही रहते हैं, इसीलिए उनकी आधी से ज्यादा सैलरी उनके इलाज में ही चली जाती है। भाई और भाभी की भी इतनी इनकम नहीं है जितने आए दिन अंजलि पैसे मांगती है। अंजलि एक मध्यवर्गीय परिवार की बेटी थी, जिसे रुपेश के पिता ने रुपेश के लिए पसंद किया था, लेकिन ससुराल में इतना पैसा देखकर अंजलि का दिमाग घूम गया। आए दिन शॉपिंग करना, किट्टी पार्टी में जाना उसके लिए नॉर्मल सी बात थी। इधर अंजलि मायके आ गई, उसे वहां देखकर उसकी भाभी भी हैरान रह गई। उसके पिता ने समझाने की कोशिश की तो उसकी मम्मी ने उन्हें चुप करा दिया। उस दिन तो उसने दिन भर कमरे में आराम किया। रात को खाने में दाल रोटी और भिंडी की सब्जी देखकर उसका मुंह बिगड़ गया। ये क्या बनवा दिया मम्मी आपने, मेरा तो पेट नहीं भरेगा इससे, मैं तो पिज्जा ऑर्डर कर रही हूँ। उसकी भाभी ने ऐसे मम्मी की तरफ देखा तो उन्होंने कहा, उसका मूड खराब है, पिज्जा खाना चाहती है तो खाने दो। अंजलि का मूड ठीक होता तो घर का काम करती, वरना दिन भर पड़ी रहती। मूड किया तो घर का खाना खाया, नहीं तो बाहर से मंगवा लेती। बैठे बैठे अपनी भाभी को ऑर्डर देती रहती, भाभी भी मन ही मन कुढ़ती रहती। ऑफिस और घर के काम क्या कम थे जो ननद भी घर पर आकर बैठ गई है, ऊपर से नित नए खर्च करती रहती है। ऐसा करते करते दस दिन हो गए। आखिर मध्यम वर्ग की भी एक सीमा होती है। आज रविवार था तो सब लोग सुबह की चाय साथ ही पी रहे थे। इतने में अंजलि भी उठकर आ गई और बोली, मम्मी मुझे पार्लर जाना है, थोड़ा माइंड फ्रेश हो जाएगा, प्लीज छह हजार रुपए दे दो। उसकी बात सुनते ही उसकी भाभी हैरानी से उसकी तरफ देखते हुए बोली, छह हजार, वो भी पार्लर के लिए? ननद रानी, यहाँ मायके में कौन सा धन रखकर गई हो आप, जो आपने जब मांगा निकाल कर दे दे। भाभी तमीज से बात कीजिए, मैं आपसे पैसे नहीं मांग रही हूँ, अपनी मम्मी से मांग रही हूँ। अंजलि थोड़ी बिगड़ते हुए बोली, अच्छा पर आपको बता दूं कि आपकी मम्मी इसी घर में रहती है और शायद आप ससुराल जाकर भूल गई है कि आपका मायका मध्यवर्गीय है, जहां खर्चे इच्छाओं पर भारी हो जाते हैं और वैसे भी आपको बता दूं कि ये घर का खर्च कैसे चलता है वो हम दोनों पति पत्नी ही जानते हैं। भाभी बस आप तो कुछ भी बोले जा रही हो, मत भूलिए कि ये मेरा मायका है। अंजलि ने अपनी आवाज तेज करते हुए कहा, बेटा तुम भी मत भूलो कि तुम्हारा मायका मध्यवर्गीय है। तुम्हें दस दिन से जिस तरह की हरकतें हम करते हुए देख रहे हैं ना, उससे तो नहीं लगता कि गलती रुपेश की है, बल्कि गलती तुम्हारी है। अब की बार उसके पापा ने कहा, अरे आप क्या कहे जा रहे हैं? अंजलि की मम्मी ने कहा तो उसके पापा ने डांटकर उन्हें ही चुप करा दिया। चुप रहो तुम, एक शब्द नहीं बोलोगी अब। अपनी बेटी का घर बिगाड़ने में तुमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी है। तुम्हारी बेटी के खर्चे देखे हैं तुमने, ये भूल गई कि ये किस जगह से निकल कर गई है। इसकी ससुराल वालों का बुरा दौर चल रहा है, वो तो इसके उल जुलूल खर्चे पूरे नहीं कर पा रहे हैं, तो बजाय ऐसे बुरे दौर में उनका साथ देने के ये उनको छोड़कर यहाँ चली आई है। अरे ये तो पढ़ी लिखी है, गंवार थोड़ी न है। चाहती तो अपने पति के साथ बराबर से कंधा से कंधा मिलाकर चल सकती थी, लेकिन नहीं, इसने तो पति को एटीएम कार्ड समझकर रखा है, जब चाहा कैश कर लिया। इससे तो लाख गुना अच्छी मेरी बहू है जो अपने पति के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल तो रही है और इस घर के खर्चे को बराबर संभाल रही है। इससे कहो कि आज के आज अपने ससुराल चली जाए, नहीं तो अपना बंदोबस्त कहीं और कर ले। हम इसके बेवजह के खर्चे नहीं उठा सकते। आखिर अंजलि के पापा के आगे उसकी मम्मी कुछ नहीं कह पाई और उन्होंने अंजलि को ससुराल जाने के लिए कह दिया। इधर अंजलि को भी समझ में आ गया कि उसके नखरे सिर्फ उसका पति ही उठा सकता है और कोई नहीं। आखिर वो लौटकर अपने ससुराल चली गई और अब वह अपने पति के साथ समझदारी से घर चलाने लगी। हालांकि गलतियां अभी भी उससे होती थी, लेकिन अपने मायके वालों से शिकायत करने की जगह वो सुरेखा जी से पूछना ज्यादा पसंद करती थी। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को जरूर अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना और इस कहानी पे आपकी क्या राय है हमें comment करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।